हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? एग्जाम के बस 25 दिन बचे हैं। financial management b.com ऑनर्स के अंदर एक कंपलसरी सब्जेक्ट है, मैनेजमेंट अकाउंट में ऑप्शन है। तो आज हम डिस्कस करेंगे अबाउट एग्जाम प्लान का कि भैया 25 दिन पहले कैसे हमें सिलेबस को कंप्लीट करना है, वो सारी बातों पे चर्चा करेंगे। क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि जॉब करते हैं, वर्किंग होते हैं, उन्हें टाइम नहीं मिला, शायद अब वो स्टार्ट करेंगे और स्टार्ट करने से उनको बेनिफिट मिलेगा। तो सर सिंपल सी बात है, बहुत सीधी सी बात है, हमारा ये पूरा का पूरा सर financial management का सिलेबस है जिसमें हमारे 5 यूनिट हैं और एग्जाम में 10 सवाल आएंगे, जिसमें से एक और में भी जैसे रहेगा तो टोटल 5 सवाल ही करने होते हैं। ऐसा नहीं कि कोई भी 5 ऑप्शन में रहेगा। वो यूनिट 5 है, हर एक यूनिट में से एग्जामिनर एक क्वेश्चंस को बनाएगा, एक क्वेश्चन देगा हर एक यूनिट में से। लेकिन इस टाइम पे सिलेक्शन थोड़ा सा डिफिकल्टी हो जाता है, चूज करना थोड़ा सा डिफिकल्टीज हो जाता है कि सर ये कौन सा सब्जेक्ट चूज करें, मतलब पहले क्या उठाएं। फॉर एग्जाम्पल आपने 10 ईयर उठाया, क्वेश्चन देखा सबसे ज्यादा ज्यादा नंबर का वेटेज का है, उसे खत्म कर लेते हैं। आपने उठा लिया चैप्टर capital budgeting, आप करने बैठे उसके अंदर से कुछ समझ में आया ही नहीं, एग्जाम्पल ले रहा हूं। आप फिर बोलोगे यार एफएम हो ही नहीं रहा, आप कैसे करें नहीं करें। तो एक ना देखो, किसी भी सिलेबस को खत्म करने के लिए राइट सिलेक्शन भी बहुत जरूरी है, राइट चैप्टर चूजिंग भी बहुत जरूरी है। एग्जाम में भी क्वेश्चन पेपर को जल्दी खत्म करने के लिए अगर आपको पूरा पेपर आता है ना तो आप पेपर खत्म कर लोगे, लेकिन शायद आप वो सेलेक्टिव पेपर को अगर आप करते हो, सेलेक्टिव क्वेश्चन चूज करते हो तो शायद जल्दी कर पाओ, मेरा ये मानना है। तो हम इसी के अंदर देखते हैं कि हमें किस तरीके से करना चाहिए। पूरा ध्यान से देखिएगा, आपके काम का है। b.com ऑनर्स सेमेस्टर 5 में 2 सब्जेक्ट है आपका, financial management और मैनेजमेंट अकाउंट। मैं दोनों की बात करूंगा। पहले मैं financial management की बात कर लेता हूं, इसके बाद एक अनदर वीडियो बना दूंगा मैनेजमेंट अकाउंट के लिए, ठीक है ना। तो सर financial management में देखिए हमारे 5 यूनिट है, जिसमें basic concept time value of money, दूसरा है capital budgeting, तीसरे में कुछ ज्यादा चैप्टर है, चौथा डिविडेंड पॉलिसी और पांचवा ये working capital, operating cycle, receivable management, cash budget और ईओक्यू इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। तो सर सबसे पहले, क्योंकि हर चैप्टर का किसी ना किसी से लिंक होता है, तो मैं नंबरिंग डालता रहूंगा, आप ध्यान से देखिएगा। सब कितने नंबर का आएगा तो सर पूछने की जरूरत नहीं है, पेपर 75 का आएगा। तो हर एक जितने भी यूनिट है वो अपने आप में 15-15 नंबर का यूनिट है, 15-15 नंबर का यूनिट है।
तो इसमें तो सवाल ही खत्म हो गया, कौन सा चैप्टर कितने नंबर का आएगा, ये यूनिट है पंद्रह नंबर का, इसी में से वो मिक्स करके पंद्रह नंबर का बना सकते हैं। हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए, हमारा सबसे पहले टारगेट होना चाहिए unit number three. Unit number three हमारा लीवरेज चैप्टर है। मैं नंबरिंग कर देता हूं, इसे रेड मार्कर से कर देता हूं, नंबरिंग कर देता हूं। ये हमारा है और ये आएगा हमारा नंबर वन पे, आपने ये ट्राई करना है। सर इसके अंदर समय कितना लगेगा, टाइम कितना लगेगा? टाइम आपने बहुत ज्यादा नहीं लेना, maximum two days, maximum two days. उसके बाद नंबर दो पे आपको ये करना है। सर कितने दिन? मैं इसके साथ में मार्क करता जा रहा हूं एक दिन। आप लिख लीजिएगा क्योंकि मेरे पास स्पेस नहीं है, मैं डेज वगैरह नहीं लिख रहा, आप समझ रहे होंगे, लिख लेंगे आप। अगला थ्योरी ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर को थोड़ा सा पॉज देना है, अभी नहीं करना, हमने ये दोनों चैप्टर निकाल लिया। इसके बाद हमें आना है नंबर तीन पे करने के लिए कॉस्ट ऑफ कैपिटल। नंबर तीन पे कॉस्ट ऑफ कैपिटल। सर कितने दिन देने हैं? दो दिन। तो मैं डेज भी काउंट करता रहूंगा कि मैं यहाँ पे 25 दिन के हिसाब से, और मैं कोशिश है कि 25 से कम दिन में ही हो जाए। तो देखिए मैंने डेज का एलोकेशन कर दिया है। आपका एक दिन लीवरेज के लिए चला गया, प्लस आ, दो दिन लिया मैंने लीवरेज के लिए, ठीक है। एक दिन आपका ले लिया मैंने ईबीआईटी के लिए, प्लस दो दिन मैंने ले लिया आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल के लिए। पांच दिन का हिसाब किताब यहां बन चुका है। थ्योरी ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर अभी हाथ नहीं लगाएंगे हम, हमने जितना सीख लिया इनफ है। मैं टारगेट देखो एग्जाम में कम समय में सर इसमें से भी अगर इंपॉर्टेंट चैप्टर बोलूं तो देखो इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि एक दूसरे से सारा लिंक है। अगर आप फिर भी पूछते हो सर नहीं सर बताओ इंपॉर्टेंट बताओ कुछ तो बताओ, तो मैं कहूंगा लीवरेज में से हर बार सवाल पूछा जाता है और कॉस्ट ऑफ कैपिटल में से हर बार सवाल पूछा जाता है, हर बार लगभग। तो ये इंपॉर्टेंट है जिसके नीचे मैंने मार्क कर दिया। सर इसके बाद क्या करेंगे? इसके बाद हमें करना चाहिए डिविडेंड पॉलिसी। इसके बाद डिविडेंड पॉलिसी बहुत सिंपल चैप्टर है, लेकिन डिविडेंड पॉलिसी आपको तभी समझ में आएगा जब आपको कॉस्ट ऑफ कैपिटल कर रखा हो। डिविडेंड पॉलिसी के अंदर आप बोलोगे सर कितने दिन लगेंगे? सर दो दिन, ओनली टू डेज। तीन दिन में तो मैंने ये सिलेबस खत्म करवा दिया बैच में, सिर्फ दो दिन। सर दो दिन में आपके पंद्रह नंबर फिक्स हो जाते हैं, दो दिन में आपके फिफ्टीन मार्क्स फिक्स हो जाते हैं। तो टारगेट देखा हमने ये करा, ये मान लेते हैं पंद्रह फिक्स नहीं होता क्योंकि एक चैप्टर खत्म कर रखा है, दस फिक्स हो गए और पंद्रह कितने हो गए, दस और पंद्रह पच्चीस। हमारे डेज कितने लग गए सर? यहां पे डेज लग गए टू और, तो फिफ्टीन मार्क्स और प्लस में आपका टेन, ट्वेंटी फाइव हो चुका है। बच्चा वैसे ही पासिंग पे चल जा चुका है। कितने दिन लग गए आपके? दो, चार, छह और एक सात दिन लग गए, ठीक है ना। लेकिन हाँ आपको पढ़ना होगा, ठीक है।
इसके बाद सर क्या करें, इसके बाद क्या करना चाहिए, क्या करना चाहिए वो बताइए। इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे, थोड़ा सा ये यूनिट ज्यादा है लेकिन आसान है, बिलीव बहुत इजी है। तो इसको एक दो तीसरे नंबर पे इसको करना है सर कब, चौथे नंबर पे, चौथे चैप्टर को इस पे हाथ लगाना है। पांचवें चैप्टर में आप इसको हाथ लगाइएगा। सर कितने दिन लेना है इसके अंदर, इसके अंदर वन डे, ज्यादा वक्त नहीं लगना, बहुत सिंपल है। वन डे भी मैं बहुत ज्यादा बोल गया। छठे नंबर पे इसको पिक करिए, दोनों सिमिलर चैप्टर है, इसमें भी वन डे, और मैं कहूँगा हाफ डे ही लेना है इसमें, तो हाफ डे वन बाई टू डे कर देता हूं मैं, खत्म हो जाएगा, बहुत सिंपल है। और हाफ डे आप इसमें लगाइए सातवें नंबर पे, हाफ डे आप इसमें लगाइए सातवें नंबर पे। प्रैक्टिस मैं बोल के चल रहा हूं कि एफएम आप ज्यादा टाइम नहीं देना, सिर्फ डेली वन डे का मतलब ऐसा नहीं कि आठ घंटे इसी को पढ़ रहे हो भाई, बाकी सब्जेक्ट भी है, सिर्फ दो से ढाई घंटे मैं मांग रहा हूं, ठीक है। तो सर यहाँ पे टोटल डेज अगर मैं काउंट करूं तो हमारा ये वन डेज और एक और working capital का हम ऐड कर लेते हैं अगर, क्योंकि two days working capital add कर चुका था, दोनों को मिला दे तो वन डेज, ये यूनिट खत्म हो गया। सर कैश बजट अभी नहीं करना, कैश बजट अभी नहीं करना, मैं उसी के हिसाब से लेके चल रहा हूं जो कि आपको आसानी से हो जाए और आपका फ्लो ना रुके। तो हमने देखो कैसे चैप्टर उठाया, पहले हमने करा लीवरेज, ईबीआईटी, फिर कॉस्ट पांच और छह, फिर सात। अब क्या करें सर, इसके बाद क्या करना चाहिए, इसके बाद अब हम आ जाएंगे कम बैक, अब आ जाएंगे हम कम बैक किस पे सर, रेड मार्कर से कर रहा था, इस पे आ जाएंगे। अब करेंगे सात के बाद आठवां चैप्टर, ये उठाएंगे आठवें में। सर कितना टाइम लगेगा, one day, only one day, chapter finished. कितने दिन हो चुके हैं गिन लो, दो तीन दो पांच दो सात एक आठ एक नौ एक दस, दस दिन में देखो हमारा कितना सिलेबस लगभग लगभग हल्का हो गया। लेकिन मानना यह है कि काफी बच्चे आपके ब्रदर सिस्टर सीनियर टीचर्स बहुत सारे लोग रिकमेंडेशन करते हैं बड़े बड़े चैप्टर कर लो, लेकिन अगर बड़ा चैप्टर हाथ में ले लेते हैं समझ ही नहीं आ रहा तो फायदा क्या है सर उसका। मैं समझ सकता हूं आपके जॉब है, आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आप फाइनल ईयर में हो, आप बच्चे तो हो नहीं जो कि आप कुछ नहीं करोगे, वर्किंग में हो, तो पढ़ाई जॉब के साथ पढ़ाई के लिए टाइम निकालना थोड़ा मुश्किल होता है। मैं उसी के हिसाब से लेके चल रहा हूं। सर अब क्या करना है, ये कर दिया आपने आठवें नंबर पे, अब आपको नाइन्थ नंबर पे इस चैप्टर को पिक करना है, नाइन्थ पे नौवां चैप्टर ये। सर इसमें कितने दिन, सर इसमें आपको कम से कम तीन से चार दिन जाएंगे, थ्री टू फोर डेज जाएंगे। बड़ा चैप्टर है और पंद्रह नंबर। अब देखिए सबसे पहली बात, ये पंद्रह नंबर का एक ही चैप्टर है आएगा और तीन से चार दिन जाएंगे, और ये पंद्रह नंबर का दो दिन जाएगा, और इसमें से ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपको क्वेश्चन ना आए, और इसके अंदर थोड़ा सा डिफिकल्टी रहता है, इसलिए मैंने इसको सबसे लास्ट में पिक किया चैप्टर नंबर नौ पे। चैप्टर नंबर नौ पे मैं मान लेता हूं मैक्सिमम टू मैक्सिमम आप चार दिन लगा रहे हो, लेकिन ये याद रखना जैसे जैसे प्रैक्टिस कर रहे हो टेन ईयर के साथ भी प्रैक्टिस करना है। शिवदास का टेन ईयर में मैंने सारे नोट्स डाल दिए हैं और क्लास नोट्स भी मैं एप्लीकेशन के अंदर डालते जा रहा हूं फटाफट से, तो टेन ईयर से आपको प्रैक्टिस करना है, उसके अकॉर्डिंग चलेगा, ठीक है। अब आ जाइए सर, नाइन चैप्टर हमारे हो चुके हैं, यानी सर अब हम देखें तो हमारे चैप्टर जो बचते हैं वो एक चैप्टर बचता है सर कैश मैनेजमेंट, एक बचता है टाइम वैल्यू, और बेसिक कॉन्सेप्ट तो हमारा सर ये थ्योरी का है, और थ्योरी तो आप वन डे पहले रिवाइज करें या फिर दो दिन जो भी मिले उसके अंदर करें। अब सिलेक्शन करना है टाइम वैल्यू ऑफ मनी और कैश बजट, तो मैं बोलूंगा अब आप उठाइए पहले time value of money, that is आपका टाइम वैल्यू ऑफ मनी जो चैप्टर नंबर टेन पे पिक करना है। सिंपल सा चैप्टर है, छह नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है इसमें से, क्योंकि ये पूरा यूनिट पंद्रह नंबर का है तो सर छह और आठ का इस तरीके से रेशियो रखेंगे वो। लास्ट, अब सेकंड लास्ट आप पिक कर सकते हैं करने को, तो आप पिक कर लीजिए इसको नंबर ग्यारह पे। सर इसमें कितना दिन लगना है आपका? सर वन डे में हो जाएगा ये, तो इसको भी प्लस कर देते हैं वन डे। सर इसमें क्या टाइम लगेगा? सर आधा घंटा एक घंटा, वही जो कॉस्टिंग में आपने सीखा था मटेरियल वाला सेम एज इट इज है, आधा एक घंटा मैं इसके अंदर वन बाय टू डेज कर देता हूं, आधे दिन में आराम से हो जाएगा। और इसमें से बहुत रेयर क्वेश्चंस पूछा जाता है इस चैप्टर में से, ग्यारह नंबर पे हम इसको रख लेंगे। अब रह गया लास्ट में थोड़ा सा हम कैश बजट लेंगे और वन डे ये फिनिश हो जाएगा, बशर्ते आपको क्वेश्चन भी इसका प्रैक्टिस करना पड़ेगा। चैप्टर नंबर बारह हम ये करेंगे। तो देखिए हमारे पास टोटल चैप्टर थे एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह में से तो एक थ्योरी हटा दो तो बारह बचे, तो बारह के बारह चैप्टर का मैंने आपको प्लान बता दिया है। तो इस तरीके से आपको करोगे तो मैं इसका हाफ डे और दो दिन और ऐड ऑन कर दूं तो आप देखिएगा कितने दिन में होता है। दो चार पांच दो सात आठ नौ दस चार चौदह पंद्रह और सोलह सत्रह। मैं तो पच्चीस दिन का प्लान लेके चल रहा था, लेकिन आप बीस दिन में हाँ ना करते करते, लेकिन स्टडी करना है सर, जॉब वगैरह को थोड़ा सा सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, छुट्टी लेनी पड़ेगी, स्टडी करना, बीस दिन में एफएम खत्म। अगर इसी प्लान से आप चलते हो तो बीस दिन के अंदर आपका पेपर नहीं छूटेगा, कुछ भी नहीं छूटने वाला, पूरा पेपर अटेम्प्ट करके आ जाओगे। अब सवाल आ जाता है सर कि हम करेंगे क्या, स्टडी मटेरियल लें, कैसे करें, तो मैं अभी आप सभी को रिकमेंडेशन करूँगा बुक के चक्कर में मत पड़िए, क्योंकि मेरे पास बुक पड़ी हुई है। ऐसा नहीं है कि मैं बुक से नहीं पढ़ाता बच्चों को। हाँ, पहले आते तो बुक से मैं पढ़ा रहा होता। देखिए मेरे पास बुक पड़ी हुई है आरपी रस्तोगी, इतनी मोटी बुक है, आप खोलोगे फिर उसको कोई फायदा नहीं है। टेन ईयर के अंदर मैंने सारे नोट्स डलवा दिए हैं। टेन ईयर कौन से हैं सर? मैं मैंने खुद मैं खुद टेन ईयर उसके सारे अपडेट्स करता हूँ, उसके अंदर आंसर्स मैं खुद डालता हूँ। शिवदास का टेन ईयर सर, शिवदास का ten year near by shop पे कहीं भी मिल जाएगा। मैं फ़ोन नंबर भी दे देता हूँ, जिसके पास नियर बाय शॉप पे नहीं है उसके लिए मैं फ़ोन नंबर दे देता हूँ। सर फ़ोन नंबर क्या है निकाल लेते हैं, याद तो है नहीं मुझे फ़ोन नंबर। गिरीश जी, थोड़ी वीडियो लंबी होगी लेकिन मेरे हिसाब से थोड़ा सा, ये गिरीश जी नाम है और मेरा नाम मेरा नाम ले लीजिए आप, या फिर आप Shiksha Dham का नाम ले लीजिए, वो समझ जाएँगे। उसके हिसाब से उनसे रिक्वेस्ट करिए सर जल्दी से डिस्पैच करवाइए, हम पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं, वो जल्दी से जल्दी। और नियर बाय शॉप पे जाएँगे तो बहुत बढ़िया है, नियर बाय शॉप से जाके आप ले सकते हैं। सब जगह पूरी दिल्ली के अंदर अवेलेबल है, एनसीआर में भी हर जगह मिल जाएगा, ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेगा। शॉपकीपर को आप बोलेंगे कि भैया मुझे टेन ईयर चाहिए, शिवदास का टेन ईयर ला के दे दीजिए, बीकॉम ऑनर्स का, वो ला के दे देंगे अगर अवेलेबल नहीं तो मैं तो मानता हूँ हर जगह अवेलेबल है। दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर भी जितने भी स्टॉल है वहाँ पे भी अवेलेबिलिटी मैंने करवा दी है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। स्टॉक मैंने हर जगह पहुंचवा दिया है। तो इसके अंदर आपके जो क्वेश्चंस है, एक है आपके चैप्टर वाइज और एक है आपका पेपर वाइज। तो पेपर वाइज बाद में करना, पहले चैप्टर वाइज क्वेश्चन खत्म करो, फिर पेपर पे आ जाओ करने के लिए, आइडिया मिल जाएगा, ठीक है ना। ये पूरा है। और जब आप प्रैक्टिकल करोगे तो साथ के साथ थ्योरी की वीडियो मैं अलग से बनाऊँगा, थ्योरी कैसे लर्न करना है उसके ऊपर अलग से करूँगा। अब सवाल आ जाता है सर हम कहाँ से पढ़े? देखिए यूट्यूब पे मैं सारी की सारी वीडियो डाल रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, मैं सारी क्लासेस यूट्यूब पे डालूँगा, ऐसा नहीं है कि नहीं डालूँगा, एग्जाम तक सारी क्लासेस डल जाएगी। लेकिन टोटल वीडियोस की अगर मैं बात करूँ ना, टोटल वीडियोस की अगर मैं बात करूँ, मैं आपको दिखा ही देता हूँ, क्योंकि एग्जैक्ट मुझे भी याद नहीं है, क्योंकि क्लासेस मैं लेते रहता हूँ लेते रहता हूँ। सैलरी में तो भैया इनकम टैक्स में तो बच्चे पूछ रहे हैं सर कब खत्म कराओगे, पच्चीस क्लासेस मैं ले चुका हूँ सैलरी की, तेईस चौबीस चल रही है और लगता है मुझे पाँच छह और खिंच जाएगा, क्योंकि जब तक पूरा ना करा दूँ ना, स्टार्टिंग में तो मैं डिटेल में ही चलता हूँ, तब तक होता नहीं है। तो आप देखिए ये फास्ट ट्रैक बैच है जिसके अंदर हम डाल रहे हैं अभी fast track batch financial management BCom honours के लिए। तो बीकॉम ऑनर्स के लिए जो फास्ट ट्रैक बैच है अभी फिलहाल के लिए कितने वीडियो है मैं चेक कर लेता हूं। मैं सिर्फ वीडियो काउंट कर रहा हूं सर, यहां कितने वीडियो डाल दिए हमने, वीडियो चेक कर रहे हैं सिर्फ।
या हम चले जाते हैं जो स्टार्टिंग से चल रहा है ऑनर्स में ना, ये ऑनर्स में। सर वीडियो कितने हैं? 210 वीडियो हैं, 210 वीडियो टोटल है अवेलेबल इसमें। और यूट्यूब पर भी देखोगे तो बहुत सारी क्लासेस हैं। मैं सिर्फ ये समझाना चाह रहा हूं, मैं आपको कोई डरा नहीं रहा। अब इसका भी मैंने एक तोड़ निकाला है सर। जो मेरा हम बात करें, जो यूट्यूब पे क्लास है बच्चे ले रहे हैं, क्लास जो हमारा यूट्यूब पे डला हुआ है, तो सर यूट्यूब पे जो क्लासेस डली हुई है ना, उसके अंदर भी काफी सारी वीडियोस हैं, क्लासेस बहुत सारी हैं। और जब मैं स्टार्टिंग में पढ़ाता हूं ना, तो मेरा थोड़ा सा पढ़ाने का स्टाइल होता है कि मैं सब कुछ कराऊं, चाहे एग्जाम से रिलेटेड हो चाहे एग्जाम से रिलेटेड नहीं हो, बच्चा कुछ छोड़े नहीं। लेकिन इस समय में आप सब कुछ नहीं कर सकते क्योंकि एग्जाम के रिलेटेड आपको पढ़ना है। तो क्लास हमारा फुल डिटेल क्लास है, डिटेल क्लास है। अगर मैं एक साधारण सा एग्जांपल लूं, capital budgeting, अभी यूट्यूब पे ये चल रहा है, डेली बेसिस पे डाल रहा हूं मैं capital budgeting. Sir capital budgeting के लिए अगर मैं बात करूं तो कम से कम 20 से 25 क्लासेस है, ठीक है ना, 20 से 25 क्लासेस लग गई है capital budgeting. 10 ईयर के अंदर भी अगर आप क्वेश्चंस की तरफ जाओगे ना, तो टोटल मैंने शायद थर्टी सिक्स क्वेश्चंस डलवाए हैं, तो हर क्लास में क्वेश्चंस भी करवा रहा हूं, तो इतने हैं। सर मुद्दे की बात है कि सर इतनी सारी क्लासेस है और आपने प्लान में तो बड़ी जल्दी बता दिया कि ऐसे ऐसे खत्म करना है। तो देखिए जो बच्चे शुरू से यूट्यूब पे देखते आ रहे हैं उनको फर्क ही नहीं पड़ता सर, कोई फर्क नहीं पड़ता, उन्होंने तो देख लिया। जो बच्चे अब देखना चालू करेंगे तो उनके लिए क्या करा है, उनके लिए देखो यूट्यूब पे जो कुछ काम ऐसे हैं जो बाउंडेशन है यूट्यूब पे करना, वीडियो तो डल गई, अब उन वीडियो को मैं डिलीट कर रहा हूं। ऐसे मैंने इकोनॉमिक्स में किया था, कुछ बच्चे बोल रहे सर वीडियो क्यों हटा दिया आपने, हम तो वही देख रहे थे। तो मैं यूट्यूब से पुरानी वीडियो हटा भी नहीं सकता और एक वीडियो को यूट्यूब पे दो बार डाला भी नहीं जा सकता, क्योंकि वो यूट्यूब का जो लॉगरिथम है उसके हिसाब से पता चल जाएगा। तो मैंने एप्लीकेशन पे एप्लीकेशन पे टोटल हमारे हैं 210 वीडियो, अभी जैसे आपने देखा है 210 वीडियो, जो कि नॉट पॉसिबल के उस प्लान के हिसाब से कर पाए। अब मैं क्या करने जा रहा हूं, जैसे सपोज capital budgeting, capital budgeting. इसके अंदर जितने भी कॉन्सेप्ट है, क्योंकि फाइनली प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। 210 वीडियो या फिर सारी क्लास के अंदर क्या होता है, 30 क्वेश्चन है तो मैंने 30 क्लास क्वेश्चन करवाए हैं और 30 क्वेश्चन जो करवाए हैं वो भी ऑटोमेटिकली एक वीडियो का पार्ट होगा ना, 30 क्वेश्चन। और कॉन्सेप्ट के कम वीडियो होते हैं, तो मैं एप्लीकेशन पे जो कॉन्सेप्ट के वीडियो है उसके ऊपर मैं स्टार बना रहा हूं कि सर जो स्टार बने हुए वीडियो ये तो बिल्कुल नहीं छोड़ना है, ये तो बिल्कुल नहीं छोड़ना है। और जिस पे डबल स्टार बना हुआ है वो तो भैया एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टार और डबल स्टार, स्टार में कॉन्सेप्ट रखूंगा, डबल स्टार में हाईली इंपॉर्टेंट, चैप्टर के आगे भी उसके भी लगा लगवा रहा हूं। एप्लीकेशन अपडेट हो चुका है, उसी के अकॉर्डिंग मैं लेके आया हूं। यूट्यूब पे स्टार डबल स्टार लगाना पॉसिबल नहीं है, बच्चा फिर अननेसेसरी का कंफ्यूज होगा। मैंने एप्लीकेशन पे स्टार डबल स्टार, यानी जहां पे 30 क्लासेस है इसको मैंने 5 से 7 क्लासेस में कन्वर्ट कर दिया है, जो कि कॉन्सेप्ट और कुछ वीडियो हो जाए, जिससे कि आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाए और क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस कर पाओ। तो अगर आप देखो तो 210 वीडियो है, 20 दिन के अंदर आपका टाइम मिला हुआ है, 20 दिन में एक दिन मैं इसको कन्वर्ट करने वाला हूं 50 क्लासेस में। तो दो दो क्लासेस भी देखोगे, दो दो घंटे भी देखोगे तो 40 वीडियो 50 वीडियो में हो जाएगा। तो मैं आप सभी को ये एक तरीके से कमिटमेंट करता हूं कि सर 50 वीडियो में मैं पूरा सिलेबस कंप्लीट करवा दूंगा स्टार वाला। हाँ, जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन वाले वीडियो है वो भी मैं एप्लीकेशन के अंदर छोड़ दूंगा जिसपे स्टार नहीं बना हुआ, एज you wish के यो आप करना चाहते हैं या फिर नहीं करना चाहते हैं। दूसरी बात सर, जो बच्चे हैं डेली बेसिस पे स्टडी प्लान भी मैं एप्लीकेशन के अंदर डालना चालू कर रहा हूं डेली बेसिस पे। अब मुद्दे की बात सर, जो बच्चे यूट्यूब पे देख रहे हैं, बहुत आप सभी इतना मुझे like कर रहे हैं, इतना मुझे प्यार दे रहे हैं यूट्यूब पे, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। रेगुलर कॉलेज के काफी बच्चे हैं, आपके कॉरेस्पॉन्डेंस के काफी बच्चे हैं और एक दूसरे स्टेट्स के भी काफी बच्चे हैं जो कि बोल रहे हैं कि नहीं सर आप अच्छा करवा रहे हो। तो जब आप बोलते हो थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है। तो मैं यूट्यूब पे क्लासेस बंद नहीं कर रहा, सारी क्लासेस रेगुलर डाल रहा हूं। चाहे मुझे रात के दो बज के दो बजे भी कन्वर्ट होती है ना मेरी वीडियो, तो दो बजे मैं डालता हूँ। एक बजे भी कन्वर्ट होती है तो मैं एक बजे, मैं सोचता हूँ कोई बच्चा जाग रहा हो क्या पता देख ले। इसी तरीके से कल भी देखेंगे तो वीडियो मैंने रात को शायद बारह साढ़े बारह या एक बजे के आसपास एक पब्लिश किया है। तो एक क्लासेस नहीं डाल रहा मैं, बहुत सारे इनकम टैक्स की मैं डाल रहा हूं, financial management की मैं डाल रहा हूं, मैनेजमेंट अकाउंट की डाल रही है, इकोनॉमिक्स के सर पढ़ा रहे हैं उनकी वीडियो मैं डलवा रहा हूं, सारी चीजें सिस्टमेटिक। तो सर जो बच्चा यूट्यूब पे पढ़ रहा है यूट्यूब पे पढ़े, जो बच्चा एप्लीकेशन पे पढ़ रहा है एप्लीकेशन पे आ सकता है। एप्लीकेशन पे अभी सिर्फ देखो ज्यादा टाइम बचा नहीं है, तो उनके पास दो सिलेबस है और ऐसे ही मैं एक स्ट्रेटेजी मैनेजमेंट अकाउंट के लिए तो थोड़ा सा टाइम है तो उसके लिए स्ट्रेटेजी लेके नहीं आया मैं अभी, तो सिर्फ एफएम की बात कर रहा हूं। तो जो बच्चा एफएम का कोर्स लेता है, फॉर एग्जाम्पल, जो कोर्स क्या कहूं मैं बोलूं कि जो बच्चा चाहता है कि सिस्टमेटिक तरीके से ले ले और उसे कर ले, उसके लिए हमने यहां पे फोर फोर नाइन का प्राइस रखा हुआ है, यानी सिर्फ चार सौ पचास रुपए में आपको ये सारा सिस्टमेटिक एक इकोसिस्टम मिल जाएगा। जो प्राइस आपको हजार रुपए, डेढ़ हजार रुपए, डिस्क्रिप्शन में कमेंट के पिंग में फोन नंबर कस्टमर केयर का डाल देंगे। पूरी टीम काम कर रही है, मैं भी जगा हुआ हूं, बच्चे भी जगे हुए हैं और जो काम कर रहे हैं वो भी जगे हुए हैं, तो डाल दूंगा। उनसे बोलना सर मैंने यूट्यूब पे देखा था, सर ने बोला था कि ये हमें चार सौ पचास रुपए का कोर्स करने वाला है इतने का। ये सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड है, देखिए बीस दिन है, मैं चाहता हूं बस आप पास हो जाओ, क्योंकि सेमेस्टर पांच के अंदर अगर आप पास नहीं हुए ना तो वो आपका फिर एक साल खराब ही माना जाएगा, समझे बात, एक साल। तो चार सौ पचास रुपए और इसके अंदर कुछ इंटरनेट जो गेटवे पेमेंट गेटवे चार्ज होता है एक दो परसेंट मान लो, फोर फिफ्टी नाइन वाइन या फोर फिफ्टी एट का पड़ेगा आपको ये पूरा कोर्स। जो मैनेजमेंट का जो बच्चा है वो भी लेना चाहता है, उनके लिए भी मैंने सेम प्राइस ही कर दिया है, यानी दोनों कोर्स उनके लिए नौ सौ रुपए का हो जाएगा अलग अलग। सर इसके अंदर क्या बेनिफिट मिलेगा? जो यूट्यूब पे है सर सारी क्लास वही है, तो मैं वही कह रहा हूं कि यूट्यूब पे जो बच्चा शुरू से पढ़ रहा है, no need to buy course, वो यूट्यूब से पढ़ता रहे। जो बच्चा अभी एनरोल हो रहा है, अभी पढ़ना स्टार्ट कर रहा है, सिर्फ उसके लिए ये है, सिर्फ उसके लिए ये है, वो फटाफट से इसको लेके और अपना कंप्लीट कर सकता है। बाकी देखिए मैं फोर्सफुली आपको कुछ भी नहीं कर सकता हूं, आपका मनी है, आप कहां अच्छे से इन्वेस्ट कर सकते हैं वो वेरी वेल जानते हैं। टेन ईयर ले लीजिए, सौ रुपए के आसपास अराउंड में आ जाता है टेन ईयर, उसको बाय करके स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये सारा का सारा एफएम मैनेजमेंट में हमारे बहुत कम, इसी के अंदर मैं थोड़ा सा और जिनके पास मैनेज, बहुत बच्चों ने मैनेजमेंट नहीं लिया इसलिए मैं मैनेजमेंट के लिए अलग से ही वीडियो बना दूंगा, चार पांच चैप्टर है वो भी बड़ी जल्दी कवर हो जाएगा। साथ के साथ आपकी लाइव क्लास, इसके अंदर जो बच्चा डाउट होगा, डाउट सेशन क्या होगा, डाउट के लिए मैंने एक स्पेशली पर्सन अपॉइंट कर दिया है जिसको आप फटाफट से डाउट भेजोगे और उस नंबर पे आपका जो क्वेरी कैसे सॉल्व होगा वो बता दिया जाएगा, ठीक है ना। अभी भी मेरे पास सात आठ बच्चों के लिस्ट आ गए हैं, मैं भी वीडियो बना रहा हूं तो अभी जाऊंगा फटाफट से उनके सबके पहले फोन करके मैं डाउट पूछूंगा भैया क्या डाउट है। लाइव क्लासेस भी आपको मिलेगी इसके अंदर, जी हाँ लाइव क्लासेस लाइव भी रहेगी और लाइव क्लासेस रहेंगी आपकी कितने, seven thirty M W F. Sir end होने का कोई वक्त नहीं है, शुरू होने का तो वक्त है, एंड होने का कोई टाइम नहीं होता, जितना टॉपिक खिंच जाए। आप बेसिक चैप्टर करते जाएंगे, जैसे मैंने टारगेट लिया है कि मैंने अगर सारे चैप्टर करवा दिए हैं, ये सारे चैप्टर हो चुके हैं, अब मैं रिवीजन मोड पे आ रहा हूं। आपने क्या करा, लीवरेज करा, लीवरेज करके आधा घंटा लिया, आधा घंटे में पूरे चार्ट में लीवरेज खत्म।
जो बच्चे पहले से पढ़ रहे हैं तो वो उनको बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि फटाफट से सारे फॉर्मूले के ऊपर काम हो रहे हैं। यानी मेरा टारगेट है, मैं 25, आपका पेपर 30 तारीख को है, 25 से 28 तारीख तक आपको ऐसा पक्का कर दूँ कि एग्जाम वाले दिन आप बोलो रिवीजन नहीं करना भैया, जल्दी से पेपर लो और खत्म करो इसको। तो बहुत कम टाइम बचा है, पढ़िए, टाइम की इंपॉर्टेंस समझिए। और मैं आपके साथ हमेशा हूं, आपके साथ मेहनत कर रहा हूं। कोई बच्चा अगर कहता है सर हम ये भी फीस, वैसे फीस क्या नॉमिनल, बहुत नॉमिनल सा फीस रखा है, कोई बच्चा कहता है सर हम ये फीस भी अफोर्डेबल नहीं कर सकते, तो देखिए ये कॉस्टिंग मैंने लिया तो उसको मैं अपने जो मेरा सर्वर कॉस्ट या जो भी जाता है टैक्स वगैरह आप देखेंगे तो इसमें तो टैक्स, उसे मैं अपने पॉकेट से मिला के मैं उसका कोर्स एक्टिवेट करवा दूंगा, अपने पॉकेट से मिलाकर, जो बच्चा फाइनेंशियल। लेकिन हाँ फाइनेंशियली जिनका अनसाउंड है, ठीक नहीं है, वो अपने थोड़े से डॉक्यूमेंट हम रिक्वायर्ड करते हैं कि भैया भेज दो ताकि ऑथेंटिकेट हो जाए कि हाँ जेन्युइनली कर रहा है, तो फिर वो डॉक्यूमेंट भेजिए और मैं उनका कोर्स, मैं बोलता हूँ कि मैं एक्टिवेट करके दूंगा उनका कोर्स, एक बहुत ही नॉमिनल प्राइस पे मैं करके दे दूंगा, उनसे बात करके कन्वर्सेशन, जैसे जिस बच्चे की जो कैपेबिलिटी होती है। मैं बोल रहा हूँ एक मोमोज के प्लेट में मैं आपको पढ़ा के दिखाऊंगा, जितना आप एक मोमोज खा लेते हो ना उसमें मैं आपकी पढ़ाई करा के दिखाऊंगा पूरा, बस एक दिन नहीं खाइएगा, ठीक है। तो मिलते हैं हम इसी तरह इंटरेस्टिंग नेक्स्ट वीडियो में। इस प्लान भी मैंने आपको बता दिया है और ये प्लान को पीडीएफ फॉर्मेट में भी मैं अपलोड आज नहीं होगा, आज कुछ एक स्टाफ छुट्टी पे है जो पीडीएफ को कन्वर्ट करके डालते हैं, कल वाले दिन पीडीएफ फॉर्मेट में एप्लीकेशन के अंदर डाउनलोड कर लूंगा, जिनको पीडीएफ नहीं तो वीडियो के साथ साथ लिख लेता हूं, मैं कहूंगा बहुत बड़ी बात है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे ही वीडियो में। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए, सेहत बनाए रखिए। कुछ भी इस टाइम पे ऐसा एक्टिविटी ना करें जिससे कि बीमार पड़ जाएं, अपने आप को बचा के रखें। Thank you so much, good night, take care, good morning, जब कभी भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं।